To my channel drama blog. Part three तक की कहानी आपको पिछले video में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे video सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि नरेन की मोम सही के घर पर कब्जा कर लेती है, पर नरेश सही टाइम पर आकर नरेन की मोम को मुंह तोड़ जवाब देता है और उन्हें वहाँ से जाने को कहता है। आगे सही का घर पूरी तरह कबाड़ खाना बन गया होता है, तो नरेश सही को अपने घर में रहने को कहता है। तो सही नरेश के घर में जाकर रहने लगती है। वेल आपको यहाँ इनका क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। आगे नरेश अकाउंटेंट को कहता है कि जल्दी से उस आदमी का पता लगाओ जिसने कंपनी में इतना बड़ा घोटाला किया है और पैसे की हेरफेर की है। तो वो अकाउंटेंट कहती है, मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ उस आदमी का पता लगाने की, मुझे जल्द ही कोई ना कोई सुराग जरूर मिल जाएगा। आगे सही और नरेश को नरेन के ऑफिस से कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होता है ताकि वो लोग उन डॉक्यूमेंट्स को देखकर कुछ पता लगा सके कि किसने घोटाला किया है। पर उस ऑफिस की चाबी नरेन की मॉम के पास होता है और नरेन की मॉम उन दोनों को किसी भी कीमत पर नरेन की ऑफिस की चाबी नहीं देगी। तो सही ये काम अपनी सेक्रेटरी को कहती है कि जब नरेन की मॉम ऑफिस में ना हो तो तुम नरेन के ऑफिस चले जाना और वहाँ से उस डॉक्यूमेंट्स को लेकर आ जाना। तो उसकी सेक्रेटरी ये सुनकर डर जाती है और कहती है, मैं ये काम कैसे कर पाऊंगी, अगर मैं पकड़ी गई तो। तो सही कहती है, तुम्हें ये काम करना होगा हमारे खातिर, ताकि हम पता लगा सके कि कंपनी को कौन धोखा दे रहा है। तो उसकी सेक्रेटरी मान जाती है। दूसरी तरफ अंकल इट नरेन की मॉम को मारने का प्लान बनाते हैं और ये प्लान आंटी नच भी सुन लेती है। दूसरी तरफ कोमेश को नरेन की तरफ से एक क्लू मिलता है, क्योंकि कोई बंदा नरेन के फोन का बिल पे कर रहा होता है तो उन लोगों को ये बात खटकती है, क्योंकि अगर कोई चोर नरेन का फोन चोरी करेगा तो वो उसके फोन को बेच देगा, ना कि उसके बिल भरेगा। तो कोमेश ये बात नरेश को बताता है, तो नरेश कहता है हमें वहां जाकर इस बारे में पता लगाना चाहिए। तो कोमेश और नरेश उस जगह पर जाते हैं उस बंदे का पता लगाने के लिए और वो लोग उस बंदे का पता भी लगा लेते हैं और उसे पकड़ भी लेते हैं। लेकिन उस चोर का बाप बीच में आ जाता है और अपने बेटे को वहाँ से बचाकर लेकर चला जाता है और उन लोगों के हाथ कुछ भी नहीं लगता। तो नरेश को खूब गुस्सा आता है खुद पर। तो कोमेश नरेश को समझाता है, तुम टेंशन मत लो, हम नरेश को किसी भी कीमत पर ढूंढ निकालेंगे और उस मास्टरमाइंड को भी ढूंढ निकालेंगे जिसने ये सब किया। तो नरेश कोमेश की बात सुनकर थोड़ा शांत हो जाता है। आगे नरेन की मोम पुलिस वालों से मिलने जाती है, तो वो पुलिस वाला नरेन की मोम को बताता है कि उन्हें नरेन के खिलाफ एक क्लू मिला है, शायद नरेन किसी गांव में है। तो नरेन की मोम ये सुनकर बहुत खुश हो जाती है और पुलिस वाले को कहती है, आपको उस गांव जाकर नरेन को ढूंढना चाहिए। तो वो पुलिस वाला कहता है, अभी इन्फॉर्मेशन पक्की नहीं है कि नरेन उस गांव में है भी या नहीं। तो नरेन की मोम पुलिस वालों की एक बात भी नहीं सुनती और खुद ही उस गांव चली जाती है नरेन को ढूंढने के लिए। वेल ये सब पुलिस वाले की चाल होती है, क्योंकि वो पुलिस वाला भी अंकल ईट के साथ मिला हुआ होता है और वो पुलिस वाला जानबूझकर नरेन की मोम को उस गांव भेजता है ताकि अंकल ईट नरेन की मोम को जान से मार सके।
इधर आंटी नच अपनी बेटी का इस्तेमाल करती है और उसके जरिए सही को इन्फॉर्मेशन भिजवाती है कि नरेन की मॉम को नरेन का पता मिल गया है। तो सही ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है।
और
वो सोचने लगती है कि नरेश और कोमेश तो नरेन के पीछे गए हैं क्योंकि उन्हें कोई क्लू मिला था, पर नरेन की मॉम को ये क्लू किसने दे दिया, क्या ये कोई जाल तो नहीं? तो सही इसका पता लगाने के लिए उसी गांव जाती है जहां पर नरेन की मॉम गई होती है। आगे अंकल ईट के बंदे नरेन की मॉम और सिमरन पर हमला कर देते हैं, पर सही टाइम पर सही आकर उन दोनों को बचा लेती है और सही नरेन की मोम को लेकर वहां से भाग जाती है और सिमरन दूसरे साइड भाग जाती है। आगे सिमरन उन गुंडों से अपनी जान बचाते हुए भाग रही होती है कि तभी वो अंकल ईट से टकरा जाती है। तो वो अंकल ईट से हेल्प मांगती है, पर अंकल ईट सिमरन को गोली मार देते हैं और उसे जंगल में ले जाकर दफनाने की प्लानिंग कर रहे होते हैं। आगे अंकल ईट अपने दो लुटेरे गुंडे भेजते हैं सई और नरेन की मॉम के पीछे, ताकि लोगों को ये लगे कि उन्हें लुटेरों ने मारा है और इस तरह अंकल ईट का भी इन सब में नाम नहीं आएगा। इधर नरेश सई को कॉल करता है, पर सई नरेश का कॉल नहीं उठाती। तो नरेश सई के सेक्रेटरी से पूछता है कि सई कहाँ गई है, तो सई की सेक्रेटरी नरेश को बता देती है कि सई कहाँ गई है। तो नरेश और कोमेश उसी गांव चले जाते हैं। दूसरी तरफ सई और नरेन की मोम को दो गुंडे और पकड़ लेते हैं और उनसे पैसे मांगते हैं। तो नरेन की मोम उन्हें झूठ बोलती है और कहती है तुम जितने चाहो उतने पैसे मैं दे सकती हूँ, प्लीज हमें यहाँ से जाने दो। और नरेन की मोम वहाँ से भागने की बहुत कोशिश करती है, पर वो भाग नहीं पाती और वो लुटेरे उन्हें मारने ही वाले होते हैं कि तभी उधर से कोमेश और नरेश की एंट्री होती है और उनकी एंट्री बहुत ही धमाकेदार होती है और कोमेश उन लोगों पर फायरिंग भी करता है बिना उन्हें नुकसान पहुंचाए और इसी चक्कर में वो लुटेरे नरेन की मोम पर गोली चला देते हैं और नरेन की मोम के सर में जाकर गोली लग जाती है। आगे अंकल ईट ये सब देखकर शॉक्ड हो जाते हैं, पर वो कोमेश का चेहरा नहीं देख पाते और अंकल ईट इस बात से बहुत खुश होते हैं कि नरेन की मोम को गोली लग गई और वो खुशियां मनाते हैं कि अब उनकी नरेन की मोम से जान छूटेगी। आगे नरेश नरेन की मोम को हॉस्पिटल ले जाता है और वहां पर नरेन की मोम की सर्जरी होती है। तो पुलिस वाले कोमेश से पूछताछ करते हैं कि आखिरकार वहां पर फायरिंग किसने की। तो कोमेश उस पुलिस वाले को पट्टी पढ़ा देता है और कहता है हम फायरिंग कैसे कर सकते हैं, हमारे पास थोड़ी गन थी, उन लोगों ने फायरिंग की थी, अगर हम लोग फायरिंग करते तो इस साइड से बिना फायरिंग होती, बस एक ही साइड से फायरिंग हो रही थी, क्या आपने इतना भी नोटिस नहीं किया? तो बेचारा पुलिस वाला कोमेश की बातें सुनकर चकरा जाता है और सोचने लगता है कि अंकल इतने तो मुझे कहा था कि कोई फायरिंग कर रहा था, अगर इन लोगों ने फायरिंग नहीं की तो फिर किसने की? तो कोमेश पुलिस वालों से पूछता है आपने नरेन की मोम को उस गांव में क्यों भेजा, अगर आपको नरेन की तरफ से कोई क्लू मिला था तो आपको भी उन लोगों के साथ जाना चाहिए था, फिर आप क्यों नहीं गए? तो वो पुलिस वाला कहता है हमारी इन्फॉर्मेशन पक्की नहीं थी इसलिए हम लोग उस गांव नहीं गए और हमने नरेन की मोम को समझाने की कोशिश भी की कि पहले हमें जांच करने दे, पर उन्होंने हमारी बात नहीं मानी और खुद ही वहां चली गई। आगे कोमेश उस पुलिस वाले की वाट लगा देता है जिससे बेचारे की हवा टाइट हो जाती है। आगे अंकल इट और आंटी नीच भी वहां पर आ जाते हैं और वो दोनों भगवान से प्रे करते हैं कि नरेन की मॉम सर्जरी टाइम में ही मर जाए, पर होता इसका उल्टा है। नरेन की मॉम की सर्जरी एकदम सक्सेसफुल होती है और उनकी जान बच जाती है।
तो बेचारों के मनसूबे पर पानी फिर जाता है। आगे आंटी नच को पता चल जाता है कि सई और नरेश एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। तो आंटी नच ये बात सबके सामने कह देती है कि सई और नरेश एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। तो सई और नरेश ये सुनकर शॉक्ड हो जाते हैं और नरेश सबके सामने एक्सेप्ट कर लेता है कि वो सई को डेट कर रहा है। वेल, इस बात का भी बहुत बड़ा इशू बनाया जाता है और यहाँ पर सब एक दूसरे पर ही इल्जाम लगाने लगते हैं कि इन सब कारनामे के पीछे इन्हीं लोगों का हाथ है। आगे कुछ घंटे बाद नरेन की मोम को होश आ जाता है तो नरेन की मोम को नरेश में नरेन दिखता है और नरेन की मोम नरेश को अपना बेटा समझकर उससे बातें करने लगती है। तो नरेश को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करता है, पर नरेन की मोम नरेश का हाथ ही नहीं छोड़ती और इस चक्कर में नरेन की मोम की तबीयत खराब होने लगती है। तो सई नरेश को अच्छे से पेश आने को कहती है। तो नरेश सई की बात मानकर नरेन की मोम से अच्छे से बात करता है और उन्हें शांत करता है। आगे नरेश को खुद पर बहुत गुस्सा आता है कि उसने नरेन की मोम से इस तरह बात की, क्योंकि नरेन की मोम ने हमेशा उसे मारा है, पीटा है और खाली धुतकारा ही है। तो सई नरेश को संभालती है और कहती है, अभी नरेन की मोम की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए उन्हें गलतफहमी हो गई थी कि तुम नरेन हो, इसलिए प्लीज़ कोऑपरेट करो, अभी उनकी तबीयत ठीक नहीं है। तो नरेश सई की बात मान लेता है और कहता है, मैं नरेन की मोम के साथ कोऑपरेट करूंगा अपने भाई की खातिर, मेरे भाई ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, इसलिए मैं उनके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। आगे वो लोग घर वापस आ जाते हैं तो नरेश बहुत सैड रहता है। तो सई उसे चेयरअप करने की कोशिश करती है। आगे सई की नज़र एक घड़ी पर पड़ती है तो नरेश सई को बताता है कि ये घड़ी मेरी मम्मी ने मेरे पापा को गिफ्ट की थी जब उनका एक्सीडेंट हो गया था। और नरेश सई को उस एक्सीडेंट के बारे में पूरी स्टोरी बताता है। तो सई को यहाँ पर भी कुछ खटकता है और वो नरेश को कहती है, तुम्हें नहीं लगता कि ये एक्सीडेंट एक एक्सीडेंट नहीं है, किसी की सोची समझी चाल है? तो नरेश कहता है, मैंने इस बारे में सोचा ही नहीं, मैं फिर से इस केस की जांच करवाऊंगा और सच्चाई की तह तक जाऊंगा। इधर आंटी नच को जब पता चलता है कि नरेन की मोम को होश आ गया है तो वो ये बात अंकल ईट को बताती है। तो अंकल ईट ये सुनकर शॉक्ड हो जाते हैं, पर ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो आंटी नच कहती है, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो बुढ़िया अभी तक जिंदा है? तो अंकल ईट कहते हैं, मुझे क्यों फर्क पड़ेगा, ये तो अच्छी बात है ना कि वो जिंदा है। तो आंटी नच कहती है, मेरे सामने ऐसा प्रिटेंड मत करो कि जैसे तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे सब पता है कि किन सारे कारनामों के पीछे तुम हो। तो अंकल ईट ये सुनकर शॉक्ड हो जाते हैं और आंटी नच को एक रूम में ले जाते हैं बात करने के लिए। आगे अंकल ईट आंटी नच से पूछते हैं, सिमरन कहाँ है, तुमने उसकी लाश कहाँ पर छुपाई है? तो आंटी नच कहती है, मुझे क्या पता सिमरन कहाँ है। तो अंकल ईट कहते हैं, मुझसे झूठ मत बोलो, तुमने ही उसे जंगल से गायब किया है, है ना? और अंकल ईट आंटी नच का गला मोकने लगते हैं और कहते हैं, मुझे बताओ सिमरन कहाँ है। तो आंटी नच अपनी जान बचाने के लिए झूठ बोल देती है और कहती है, अगर तुमने मुझे कुछ किया तो मैं जाकर सबको सच बता दूंगी, समझे? उल्टा अंकल ईट पर ही भड़कने लगती है। तो अंकल ईट आंटी नच को मारने की कोशिश करते हैं और इसी घींचातानी में आंटी नच अंकल ईट के कोट का एक बटन ले लेती है और अपनी जान बचाकर वहां से भाग जाती है। और आंटी नच डिसाइड कर लेती है कि वो अंकल ईट को सबक सिखा कर रहेगी, जो भी अंकल ईट ने उसके साथ किया।
और आंटी नच उस बटन को घूरती है कि जैसे कि उनके दिमाग में कोई प्लान चल रहा हो अंकल ईट के खिलाफ। दूसरी तरफ उस अकाउंटेंट को पता चल जाता है कि इतना बड़ा घोटाला किसने किया। आगे जब अंकल ईट को इस बारे में पता चलता है तो वो अपने बंदे भेजते हैं उस अकाउंटेंट को मारने के लिए, लेकिन उससे पहले ही वहाँ पर सही की सेक्रेटरी उस अकाउंटेंट से मिलने आ जाती है। तो बेचारे अंकल ईट के प्लान पर पानी फिर जाता है। आगे वो अकाउंटेंट उन दोनों को बता देती है कि उसने पता लगा लिया है कि किसने पैसों का घोटाला किया है और अपनी जेब भरी है। तो वो दोनों अकाउंटेंट से पूछते हैं आखिरकार वो बंदा कौन है। तो अकाउंटेंट कहती है मैं तुम लोगों को ये बात नहीं बता सकती, मैं ये बात सई और नरेश को ही बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मुझे नहाना है, इस काम के चक्कर में मैं नहा भी नहीं पाई, मैं फ्रेश होकर सई और नरेश से मिलने जाऊंगी। और अकाउंटेंट अपने घर चली जाती है फ्रेश होने के लिए। दूसरी तरफ लीटा को पता चल जाता है कि कोमेस एक पुलिस ऑफिसर है, तो लीटा कोमेस से गुस्सा हो जाती है। तो कोमेस लीटा को मनाता है और उसे पूरी सच्चाई बताता है कि वो एक पुलिस ऑफिसर है और कोमेस लीटा को ये भी कहता है कि वो उसे पसंद करता है। तो लीटा ये सुनकर बहुत खुश होती है, पर लीटा कोमेस को रिप्लाई नहीं करती कि वो भी उसे पसंद करती है। वेल आपको यहाँ इनका क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। आगे अकाउंटेंट अपने घर जा रही होती है कि तभी रास्ते में आंटी नच उस अकाउंटेंट पर हमला कर देती है और उसे जान से मार देती है और उन्हें जंगल में फेंक देती है और उस जंगल में अंकल ईट का वो कोट वाला बटन भी छोड़ देती है, जिससे सारा इल्जाम अंकल ईट पर आ जाता है। तो अंकल ईट को समझ में नहीं आता आखिरकार उनके साथ हो क्या रहा है, क्योंकि उनके बंदे ने उस अकाउंटेंट को नहीं मारा तो फिर किसने मारा। आगे सबको पता चल जाता है कि कोमेस एक पुलिस ऑफिसर है, तो सब ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और कुछ लोग तो बहुत खुश भी होते हैं। आगे आंटी नच बहुत खुश हो रही होती है कि उनका प्लान काम कर रहा है, अब पुलिस अंकल ईट को पकड़ लेगी। पर होता ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि पुलिस के पास अंकल ईट के खिलाफ इतने सबूत नहीं होते कि जिससे अंकल ईट को गिरफ्तार किया जाए। तो आंटी नच के प्लान पर पानी फिर जाता है और बेचारी सैड हो जाती है, लेकिन फिर भी आंटी नच हार नहीं मानती और अंकल ईट को फंसाने का दूसरा प्लान बनाती है। आगे नरेन की मोम को एक पर्ची मिलती है जिसमें ये लिखा होता है कि आप जल्दी से ठीक हो जाइए और घर वापस आ जाइए, फिर मैं आपसे मिलूंगा। तो नरेन की मॉम को लगता है कि ये लेटर नरेन ने लिखा है, तो नरेन की मॉम जल्दी से ठीक होकर डिस्चार्ज होकर अपने घर वापस आ जाती है और नरेन की मॉम सई और नरेश से अच्छे से बात भी करती है और उन्हें ही कंपनी की सारी जिम्मेदारी दे देती है जब तक वो ठीक ना हो जाए, क्योंकि बुढ़िया को अकल आ जाती है गोली लगने के बाद और उसे लगता है नरेश और सई उसका बुरा नहीं चाहते, वो उसे अपना मानते हैं। इधर सई और नरेश बहुत टेंशन में होते हैं क्योंकि इन सब चक्कर में बहुत सारे लोगों की जान जा रही होती है। तो सई कहती है अगर मुझे भी कुछ हो गया तो तो नरेश सई की पूरी बात होने से पहले उसे Kiss कर लेता है और कहता है अपने बारे में बुरा मत कहो और ना ही खुद को शराब दो, क्योंकि तुम्हें कुछ नहीं होगा, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, समझी। तो सई फिर भी अपने बारे में बुरा बोलती है तो नरेश फिर से उसे Kiss कर लेता है। वेल आपको यहाँ इनका रोमांटिक सीन भी देखने को मिलेगा।
आगे नरेन की एंट्री होती है तो नरेन की मॉम नरेन को देखकर बहुत खुश होती है और नरेन से पूछती है, तुम्हारे साथ ऐसा किसने किया, मुझे बताओ, मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। तो नरेन कहता है, जब सही टाइम आएगा मैं आपको बता दूंगा कि इन सब के पीछे कौन है, लेकिन उससे पहले मुझे कुछ पता करना है। तो नरेन की मॉम कहती है, अगर तुम नहीं बताना चाहते तो कोई बात नहीं, लेकिन तुम मुझे बस इतना बता दो, इतने दिन से तुम छुपे हुए क्यों थे, तुम बाहर क्यों नहीं आए लोगों के सामने? तो नरेन कहता है, मैं अभी किसी के सामने नहीं आ सकता जब तक मैं पापा और नरेश की मोम के एक्सीडेंट का पता नहीं लगा लेता, क्योंकि मुझे पता चल गया है कि उन दोनों का एक्सीडेंट कोई मामूली एक्सीडेंट नहीं था, बल्कि किसी की सोची समझी चाल थी, इसलिए मुझे उसके बारे में पता लगाना है। इसलिए आप मुझे प्रॉमिस कीजिए कि आप किसी को भी नहीं बताएंगी कि मैं आपके साथ रह रहा हूँ इसी घर में। जब तक मैं उनके बारे में पता नहीं लगा लेता मैं किसी को नहीं बता सकता कि मैं जिंदा हूँ। तो नरेन की मॉम कहती है, मैं तुमसे प्रॉमिस करती हूँ, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी, मेरे लिए बस इतना ही काफ़ी है कि तुम जिंदा हो और मेरे साथ हो। आगे सई नरेन की मॉम का देखभाल करती है तो उसे घर में कुछ अजीब फील होता है। तो सई रूम में जाकर देखने की कोशिश करती है, पर नरेन की मॉम सई को बीच में ही रोक लेती है और कहती है, वहाँ पर कुछ भी नहीं है, तुम मेरी देखभाल करने आई हो ना, आकर मेरी देखभाल करो, ठीक है। तो नरेन ये सब देखकर स्माइल करता है, पर वो सई के सामने नहीं आता। आगे अंकल ईट को पता चल जाता है कि ये सारा कारनामा आंटी नच ने किया है। तो अंकल ईट गुस्से से आंटी नच के घर जाते हैं और उन्हें मारने की कोशिश करते हैं और कहते हैं, मुझे पता है तुमने ही ये सब किया है, तुमने मुझे फंसाने की कोशिश की है, है ना। कि तभी नरेश सही टाइम पर आ जाता है और अंकल ईट को ये काम करने से रोक लेता है। तो अंकल ईट नरेश की भी बात नहीं मानते और कहते हैं, इसी ने मुझे फंसाने की कोशिश की है, इस औरत ने अकाउंटेंट को मारा है। तो आंटी नच कहती है, अंकल ईट झूठ बोल रहे हैं, इन्होंने ही अकाउंटेंट को मारा है और सारा इल्जाम मुझ पर लगा रहे हैं। तो नरेश को कुछ समझ में नहीं आता आखिरकार दोनों में से सच कौन बोल रहा है। तो आंटी नच नरेश को कहती है, तुम अंकल ईट के घर की तलाशी लो, तुम्हें वहाँ से कोई ना कोई सबूत जरूर मिलेगा। तो अंकल ईट कहते हैं, अगर ऐसी बात है तो तुम्हारी भी घर की तलाशी होनी चाहिए। तो नरेश कहता है, फिर ठीक है, आप दोनों के घर की तलाशी होगी, आप दोनों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो दोनों कहते हैं, नहीं हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर मेरे घर की तलाशी होगी तो इसके भी घर की तलाशी होगी। आगे उन दोनों के घर की तलाशी होती है तो आंटी नच के घर से कुछ भी नहीं मिलता, बल्कि अंकल ईट के घर से वही हॉकी स्टिक मिलती है जिससे उस अकाउंटेंट को मारा गया था। तो अंकल ईट ये देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और कहते हैं, मुझे फंसाया गया है, ये मेरा नहीं है। आगे कॉमेस उस हॉकी स्टिक के बारे में सबको बताता है और सबको ये भी बताता है कि इतने सबूत काफी नहीं है अंकल ईट के खिलाफ। इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि किसी ने अंकल ईट के खिलाफ साजिश रची हो, क्योंकि कोई भी बंदा अगर किसी को मारता है तो वो अपने करीब इतने सारे सबूत नहीं रखता। लेकिन फिर भी अंकल ईट पर कार्रवाई होती है। अगली सुबह नरेश और सई नरेन की मोम को हॉस्पिटल ले जाते हैं चेकअप करवाने के लिए। तो सई नरेश को नरेन की मोम की घर की चाबी देती है और कहती है, हम लोग हॉस्पिटल जा रहे हैं और तुम हमारे पीछे इस घर की तलाशी लो, क्योंकि मुझे इस घर में कुछ अजीब लग रहा है। तो नरेश सई के कहने पर उस घर की तलाशी लेता है तो उसे फाइनली नरेन मिल जाता है। तो नरेश नरेन को देखकर बहुत खुश होता है और नरेश नरेन से पूछता है, तुम इतने दिनों से कहाँ थे, और तुम पर किसने हमला किया? तो नरेन नरेश को सारी सच्चाई बता देता है कि उस पर हमला अंकल ईट ने किया था। तो नरेश ये सुनकर गुस्से में आ जाता है। तो नरेन कहता है, अभी अपना गुस्सा शांत करो, अभी हमें शांति से काम लेना होगा, क्योंकि हमारे पास अंकल ईट के खिलाफ कोई सबूत नहीं है जिससे हम ये प्रूफ कर सके कि ये सारा काम अंकल ईट ने किया है। आगे दोनों भाई डिसाइड करते हैं कि वो किसी भी कीमत पर अंकल ईट को सजा दिलवा कर रहेंगे।